Hello kids, how are you all? Hope you all are fine. Children, you already know about standing line, top to bottom and sleeping line, right to left. Today, I will tell you about curves. Okay, bachow, आज मैं आपको बताने बाई है, curves line के बादे में. So, look at the boat, आप बोड की तरफ देखें, bachay. देखे, सबसे पहले हैं, जब आप अपवर डारेक्शन में जाते हैं, तो यह होता है आपका अपवर कर्व. Look at this. This is your अपवर कर्व. यह उपर की तरफ खुला, ठीक है? जब आप नीची की तरफ आते हैं, look like this, देखे, यह होता है आपका डाउन बोड कर्व. This is your downward curve. दिखाई दिया बच्छों आपको, जब आप इसको इस तरह से बनाते हैं, left side. So यह हो आपका left curve. देखे बच्छों, इसका फेस आपका left curve हो गया, ओके? और जब आप इसको C जैसा डारेक्शन में बनाते हैं, like this, देखे बच्छों. यह आपको कौसार curve हो गया? This is your right curve. ओके? तभी आप देखो arrow कुछ नहां से देखे. इसका फेस खुला आपके तरह से upward, इसका फेस नीचे के तरह से downward curve, इसका फेस लेफ साइड है, left curve, और यह आपका right side face है, इससे right curve. ओके बच्छों, जब आप इस चारो curves को joint together, एक साइड करते हैं बच्छों, तो क्या आपका साइड बन जाता है a curve? This is circle, look at this. समझ में आया आपको, एक बड़ दुबारा बताना चाहूंगी, उपर की तरह गया, that is upward, नीची की तरह आया, that is downward, जब यह लेफ साइड गया, यह आपका जो face है left side, यह left curve हुआ, और यह right side face गया, तो यह आपका right का हुआ, और उसके बाद यह चारों मिलके आपन जोइन किया, तो यह क्या बन गया आपका, सरक, ओके बच्चो, तो please practice that हो, ठीक है, thank you बच्चो